विक्रम और बेताल ने अपनी यात्रा जारी रखी और जल्द ही दोनों चौथे पड़ाव पर पहुँच गए। विक्रम, यह रही आपकी अगली पहेली, बेताल ने कहा। पहेली चार, अपना वेतन चुने। अभिमन्यु नाम का एक व्यक्ति है। वह नौकरी की तलाश में है और नौकरी के इंटरव्यू के लिए कई कंपनियों में गया। बहुत प्रयासों के बाद आखिर अभिमन्यु उन कंपनियों में से एक में चुन लिया गया जिसके लिए उसने आवेदन किया था। लेकिन किस्मत देखिए, अभिमन्यु के बॉस ने उसके सामने दो प्रस्ताव रखे और नौकरी में शामिल होने से पहले उसे एक चुनने के लिए कहा। पहले प्रस्ताव के अनुसार उसके काम के पहले वर्ष के लिए उसे चार हजार रुपये मिलेंगे और उसके बाद प्रत्येक वर्ष के लिए आठ सौ रुपये की वृद्धि होगी। दूसरे प्रस्ताव के अनुसार उसके पहले छह महीनों के काम के लिए उसे दो हजार रुपये मिलेंगे और उसके बाद हर छह महीने में दो सौ रुपये की वृद्धि होगी। आपके अनुसार अभिमन्यु को कौन सा प्रस्ताव चुनना चाहिए और क्यों? विक्रम ने दोनों प्रस्तावों का विश्लेषण किया और कहा कि दूसरा प्रस्ताव पहले वाले की तुलना में काफी बेहतर है। बेताल ने उससे पूछा कि वह इतना आश्वस्त कैसे हो सकता है। विक्रम समझाने लगता है कि वह उस उत्तर पर कैसे पहुँचा। पहले हम दोनों प्रस्तावों को एक तुलनीय आधार पर लाएँ। समस्या के अनुसार अगर अभिमन्यु पहले प्रस्ताव को स्वीकार करता है तो वह पहले साल के अंत में चार हजार रुपये कमाएगा और अगर वह दूसरे प्रस्ताव को स्वीकार करता है तो वह पहले छह महीनों के अंत में दो हजार रुपये कमाएगा और अगले छह महीनों के अंत में उसे दो सौ रुपये और मिलेंगे। यानी अगले छह महीनों के लिए वह बाईस सौ रुपये कमाएगा। तो पहले साल के बाद अगर वह पहले प्रस्ताव को स्वीकार करता है तो वह बयालीस सौ रुपये कमाएगा। देखते हैं कि पहले साल के बाद दोनों प्रस्तावों में से एक को स्वीकार करने पर अभिमन्यु कितना कमाएगा। स्पष्ट रूप से अभिमन्यु पहले वर्ष के बाद पहले प्रस्ताव की तुलना में दूसरे प्रस्ताव को स्वीकार करने पर दो सौ रुपये अधिक कमाएगा।
अब अगर हम इस परिदृश्य को जारी रखते हैं तो देखते हैं कि अभिमन्यु वर्ष दो के अंत में कितना कमाएगा। आइए पहले दूसरे वर्ष के लिए पहले प्रस्ताव का मूल्यांकन करें। अब दूसरे प्रस्ताव में अभिमन्यु दूसरे वर्ष के पहले छह महीनों में दो सौ रुपये अधिक कमाएगा, यानी चौबीस सौ रुपये। और फिर दूसरे वर्ष के अगले छह महीनों के लिए वह पहले छह महीनों में जो उसने कमाया था, उससे दो सौ रुपये अधिक कमाएगा, यानी छब्बीस सौ रुपये। इस तरह यदि अभिमन्यु दूसरे प्रस्ताव को स्वीकार करता है तो वह चौबीस सौ और छब्बीस सौ रुपये मिलाकर वर्ष दो के अंत में पांच हजार रुपये कमाएगा। इसी तरह यदि हम अगले दो वर्षों तक इसी तर्क को जारी रखते हैं तो यहाँ देखें कि ये दो प्रस्ताव किस तरह का भुगतान करेंगे। प्रत्येक वर्ष के अंत में आप देख सकते हैं कि यदि अभिमन्यु पहले प्रस्ताव की तुलना में दूसरे प्रस्ताव को स्वीकार करता है तो वह दो सौ रुपये अधिक कमाएगा। इसलिए अभिमन्यु को दूसरे प्रस्ताव को स्वीकार कर लेना चाहिए। जब विक्रम ने अपना स्पष्टीकरण समाप्त किया तो बेताल ने कहा, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं विक्रम, मैं आपकी बुद्धिमत्ता से प्रभावित हूं। आइए अपनी यात्रा जारी रखें। लेकिन मुझे यकीन है कि आपकी किस्मत लंबे समय तक आपका साथ नहीं देगी और मैं जल्द ही उड़ जाऊंगा। <laughs>